नाइन में के रहा है एलस फाइनेशल यह रेंड दिसेंबर यहर एंड कब और है 31 दिसेंब्र डबैलन्स इनर बोक्स एन 1 जनवरी इंक्लोड दा फॉलवेंग वाट दू दीस बैलन्स इस रिप्रेजंट यह जो कमिशन रिशीव जो है वो आरा रहा है डेबिट कमिशन रिश इसका क्या मतलब है बताओ ये जो कमिशन sources मिलेगा यह मिलेगा ये कमिशन मिलने वाला है तो यह क्यलाएगा income outstanding यह too ऑ्क्रूर्ट इंकम और इसेट है इसका कमिशन मिलने वाला है रेंट रिसीवेबल जो है उसमें क्रेड़िट आ रहाए ख्रेड़िट का मतलब यह liability बन गई यह होगा income prepared अगर advance में पैसे आ गए तो हमाई लिए liability है और अगर हमने service provide कर दी लेकिन अभी तक पैसे नहीं मिले आज नहीं तो कल मिलेंगे तो वो क्या किलाएगा accrued income, income outstanding तो यह debit हमाई लिए receivable है और यह credit advance में पैसे आ गए हमाई लिए liability तो answer क्या बनेगा भाई बी बनेगा सही बात है भाई बी बनेगा बिल्कुरूँ